रशिकेश में मैक्स गाडी हाथ से का शिकार हो गई बताया जा रहा है कि रिशिकेश की ओर आ रही थी मैक्स इसी दोरान गुलर व्यासी के पास अचानक पहाडी से पथर आकर वहन से टकरा गया इसे पहले चालब कुछ समझ पाता गाडी बेकाबू होकर 500 मीटर गहरी खाई में जाकिरी और सीधे गंगा में समा गई सूचना पर SDRF और धालवाल की टीम सर्च ओपरिशन में जुटी होई है जिसमें वाहन सवार 11 लोगों में से 5 लोगों को ढूंड लिया गया है जबकि एक की मौत हो गई है जिसका शब बरावत कर लिया गया है जबकि 5 लोगों का कुछ पता नहीं लग पा रहा है जिनके लिए गंगा में सर्च ओपरिशन जारी है और SDRF की टीम सर्च ओपरेशन कर रही है उनका कहना है कि सभी वाहन सवार अलग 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 इलागों से है जो सोन प्रयाक से रिशिकेश आई हुए थे चले अगली खबर चमपावत से है जहां टनकपूर हाइवे पर मलबा आने से बड़ी मुश्किल बढ़ गई है और मलबे की चपेट में फसास तेल का टैंकर लोग पैदल मलबा पार कर रहे हैं और इस पर मजबूर हो गए हैं तेजी से चल रहा है रास्ते को सुधारने का कारीया तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि मलबा नीचे आ गया है और लोगों को धसान और फिसलन की भी समच्छा देखने को मिल रही है लोग पैदल मलबा पार करने पर मजबूर है तेजी से चल रहा है रास्ते को सुधाने का का रूर्की में पिछले चार दिनों से जारी है बारिश बारिश और हवा से एनेच पर गिरा भारी भरकम पेड़ सडक पर गिरे पेड को फायर सर्विस द्वारा हटाया गया है पेड गिरने से दिल्ली हरीद्वार हाइवे पर बाधित रही ट्राफिक समस्या और काफी प्रयास के बाद मार्क को कावरियों के लिए खोला गया मैंगलोर कोतवाली शेत्र के लिबरे हेडी के ये तस्वीरे हैं जहां रास्ते पर एक भारी भरकम पेड़ गिर जाता है बाद में प्रशासन और दमकल विभाग की टीम वहाँ पहुँचती है और इसे जोट से बाहर निकालती है ऐसे में ट्राफिक की समस्या देखने को मिल रही थी जो अब सुचाल रूप से सही हो बिजनोर से खबर है जहाँ पुल की सडकों पर दोड़ रहा है गुल्दार रहगेद ने मोबाइल से ये वीडियो बनाया और कपकपाई हाथों से ये वीडियो बनाया गया है वारल वीडियो देखकर ग्रामिनों में दहशत का महौल है गुल्दार के आतंक से लोगों की रातों की नीद उड़ी हुई है ठाना शेर कोट की हेरवली वैराज पुल का ये मामला है तो पुल पर सरे रह एक तेंदुए को देखके गुल्दार को देखकर के लोगों में दहशत का महौल है आतंक की एक तस्वीरे सामने आई है जिससे लोग सहमे हुए हैं किसी ग्रामिन ने इस वीडियो को रिकॉर्ड कर लिया था और जैसे ही इस वीडियो को प्रशासन के संग्यान में लाया गया इसके रेस्क्यू की ऑपरेशन जारी हो गई लेकिन ऐसे में लोगों में दहशत का महौल बरकरार है और तो और वाइरल वीडियो में आप देख स करते हैं कि किस तरीके से गुलदार चहल कदमी करता हूँ दिख रहा है एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी